Hello guys, welcome to my channel gadgets of Ayurveda and health tips में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है fattyliver से परेशान है तो अपनाए ये सात घरेलू नुस्खे, जल्द दिखेगा असर। लीवर में ज़्यादा फैट जमा होने से शरीर में कई तरह की परेशानियां होने लगती है। ऐसे में ज़रूरी हो जाता है कि समय रहते इस समस्या का इलाज करवा लिया जाए। लीवर को यकृत और जिगर के नाम से भी जाना जाता है। स्पॉन्ज जैसा नाजुक शरीर का ये अंग अगर खराब हो जाए तो पूरे शरीर की सेहत पर असर डालता है। लीवर की बीमारी का अगर समय पर इलाज ना हो तो ये गंभीर समस्या भी बन सकती है। लीवर की कई बीमारियों में से एक है fattyliver, जिसे हेप्टिक स्टेटोसिस भी कहा जाता है। इस कंडीशन में लीवर में ज़्यादा फैट जमा हो जाता है, जिससे लीवर को सही तरह से काम करने में परेशानी होने लगती है और शरीर के लिए ज़रूरी पित्तरस, इंसुलिन बनने का प्रोसेस धीमा हो जाता है। कुछ गंभीर मामलों में लीवर पर हमेशा के लिए स्कार लग सकता है और धीरे-धीरे लीवर फेल भी हो सकता है। ये एक जानलेवा स्थिति होती है जिसे लीवर सिरोसिस के नाम से जाना जाता है। अगर समय रहते लीवर से जुड़ी बीमारियों के बारे में पता चल जाए तो इसे घरेलू नुस्खे से भी ठीक किया जा सकता है। आज हम आपको बताएंगे कुछ आसान घरेलू नुस्खे जिन्हें अपनाकर आप fattyliver की समस्या को ठीक कर सकते हैं। एप्पल सीडर विनेगर लीवर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकाल देता है। ये लीवर को स्वस्थ बनाने में मदद करता है। एक कप गुनगुने पानी में एक चम्मच एप्पल सीडर विनेगर डालकर रोज़ सुबह पिए, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। fattyliver के इलाज के लिए आप नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नींबू विटामिन सी से भरपूर होता है, जो कि एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है और ये लीवर की कोशिकाओं को रेडिकल डैमेज से रोक सकता है। एक कप पानी में आधा नींबू निचोड़े और एक चम्मच शहद डालकर रोज़ सुबह पिए। आपकी fattyliver को स्वस्थ बनाने में ये ज़रूर मदद करेगा। लीवर कोशिकाओं को सुरक्षित रखता है हल्दी। हल्दी में करक्यूमिन नामक तत्व होते हैं जो कि non alcoholic fatty liver disease की स्थिति में लीवर की कोशिकाओं को सुरक्षित रखता है। एक गिलास पानी ले और उसे उबालने के लिए रख दे। अब इसमें एक चुटकी हल्दी डालें। आप चाहे तो इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं। मिक्स करके रोज़ सुबह इस गुनगुने पानी का सेवन करें। आंवला विटामिन सी से भरपूर होता है, जो लीवर को साफ रखने और आगे किसी भी तरह के नुकसान से बचाने में मदद करता है। आंवले में क्वेरसेटिन नामक फाइटोकेमिकल होता है, जो लीवर कोशिकाओं के ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है। मध्यम आकार के दो से तीन आंवला ले और उन्हें छोटे टुकड़ों में काट कर बीज अलग कर दे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर ब्लेंड कर जूस निकाल ले। इस जूस को एक गिलास गर्म पानी में डालकर पिए।
fatty liver के लिए दालचीनी सबसे असरदार दवा है। इसके सूजन रोधी गुण ज़्यादा शराब के कारण लीवर में आई सूजन को कम करते हैं। एक गिलास पानी में दालचीनी की दो से तीन स्टिक डालकर पानी उबाल ले। दो से तीन मिनट के बाद पानी छानकर रोज़ सुबह पिए, इससे आपको काफ़ी आराम मिल मिलेगा। fattyliver का घरेलू इलाज है अलसी। अलसी ना सिर्फ पाचन के लिए बेहतर होती है बल्कि fattyliver से भी बचाती है। अलसी कोशिकाओं पर पड़ रहे ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम कर लीवर को हुए नुकसान को घटाती है। आप अलसी को पाउडर के रूप में ले सकते हैं। पानी या सलाद पर भी अलसी का पाउडर डालकर खा सकते हैं। एक कप पानी में चार से पाँच डेंडेलियन के फूलों को एक से दो मिनट तक उबालें। अब इस पानी को छान कर पी ले। डेंडेलियन में पावरफुल बायोएक्टिव यौगिक होते हैं जो शरीर में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करते हैं, जिससे आपका लीवर स्वस्थ बना रहता है। तो गाइस, आज की वीडियो में यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे चैनल की बाकी वीडियो को भी देख लेना ताकि आपको हेल्थ रिलेटेड और ब्यूटी रिलेटेड और जानकारी मिले। मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।